Student, welcome to our English class. I am Rekha. Today I shall give important details about verb. Verb क्या होता है? What is verb? What is its role in learning English? Why do we need to understand verb? As you know students, all activities performed by us are verbs. जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं जो हम परफॉर्म करते हैं वो सारी की सारी क्या होती हैं? वर्ब्स होती हैं। जैसे sing, dance, play, eat, come, go, jump, laugh, read, write, drink, smell, bring. तो ये सारी की सारी चीज़ें, मैनी अदर वर्ब्स और भी हो सकती हैं। तो ये सारी की सारी बच्चों क्या होती हैं? वर्ब्स होती हैं जो किसी भी एक्शन को, स्टेट ऑफ बीइंग को परफॉर्म करती हैं या फिर पोजेशन को शो करती हैं, वो सारी की सारी क्या होती हैं? वर्ब होती हैं। Let's start the definition of verb बच्चों। यहाँ पर सामने मैंने एक वर्ब का चैप्टर लिया हुआ है। As you see, a verb is a word which denotes action, possession, state of being and can also act as a noun and an adjective. Verb जो होती है वो एक ऐसा वर्ड है जो डिनोट करती है किसको? एक्शन को। एक्शन मीन क्रिया को, पोजेशन अधिकार को, स्टेट ऑफ बीइंग किसी भी चीज़ के होने की स्थिति को, एंड कैन ऑल्सो एक्ट और एक नाउन का एक्ट कर सकती है, एक एन एन एडजेक्टिव और एडजेक्टिव का काम कर सकती है। तो यहाँ पर नीचे सेंटेंसेस बच्चों दिए हुए हैं। ही रीड्स न्यूज़पेपर, यहाँ पर दिया हुआ है सेंटेंस में कि ही रीड्स न्यूज़पेपर, वो न्यूज़पेपर रीड करता है। यहाँ पर एक्शन दी हुई है, ही रीड्स। कोई भी कार्य जब होता है तो वो एक्शन होती है बच्चों। जब कोई भी काम किया जाता है, ही रीड्स न्यूज़पेपर मतलब न्यूज़पेपर की रीडिंग हुई है तो एक्शन है, तो this we can call action. Next बच्चों आ जाता है पोजेशन को क्या शो कर रहा है। जैसा कि मैंने डेफिनेशन के अंदर आपको बताया है कि जो पोजेशन को शो करता है, जो अधिकार को शो करता है। आई हैव योर बुक, मेरे पास तुम्हारी बुक है। आप यहाँ देख सकते हैं आई हैव, जो पोजेशन को वर्ब शो कर रही है वो हैव है, नोट योर। योर तो एक एडजेक्टिव है, यानी कि यहाँ पर आप पोजेसिव एडजेक्टिव बोल सकते हैं, बट यहाँ जो हैव है ये क्या है? पोजेशन शो करने वाली वर्ब है। आई हैव योर बुक, मेरे पास आपकी बुक है, पोजेशन शो कर लिया, लेकिन है ये वर्ब।
नेक्स्ट बच्चों आ जाता है हमारा स्टेट ऑफ बीइंग। verb की जो थर्ड डेफिनेशन होती है वो क्या होती है कि स्टेट ऑफ बीइंग को आप verb बोलेंगे। जैसे once there was a king, once एक बार, there was वहाँ था, अ किंग एक किंग। तो was is a verb. Was यहाँ पर क्या है, एक verb है which shows the state of being of a king, जो एक राजा की स्टेट ऑफ बीइंग को शो कर रहा है। तो यहाँ पर बच्चों ये जो थ्री वर्ड्स थे मैंने डेफिनेशन में क्लियर करवाए हैं। एक्शन क्या होती है, जो किसी भी क्रिया की स्टेट ऑफ बीइंग को बताती है, मतलब ऐस होने की स्थिति को बताती है, पोजीशन को शो करती है, स्टेट ऑफ बीइंग को बताती है, उनको आप verb बोलेंगे। नेक्स्ट हम आपको बता रहे हैं कि it acts as a noun. ये किसके रूप में एक्ट करती है, एक नाउन के रूप में एक्ट करती है। और वो नाउन आप देख सकते हैं यहाँ पर walking is a good exercise दिया हुआ है कि वॉकिंग क्या है, एक अच्छी एक्सरसाइज है। यहाँ पर बच्चों verb से नाउन बनाया गया है। यहाँ verb के फॉर्म मैंने लिखे हुए हैं, जैसे verb की फर्स्ट फॉर्म होगी वॉक, वॉक्ड सेकंड फॉर्म होगी, वॉक्ड verb की थर्ड फॉर्म होगी, और उसके बाद वॉकिंग जो होती है हमारी वो फोर्थ फॉर्म होता है और ये इसको नाउन बन जाता है ये यहाँ पर। Walking is a good exercise ये नाउन के रूप में यूज हुआ है। आप इसको हिंदी बना के देख लीजिए, खेलना एक अच्छी एक्सरसाइज है। खेलना किससे बना है, खेलने से ही बना है, लेकिन ये खेलना नाउन है। नेक्स्ट बच्चों इसने बोला है कि नाउन का एक और एग्जाम्पल मैं देना चाहती हूँ। ही वांट्स टू ईट, यहाँ पर टू ईट खाना, वो चाहता है क्या करना, खाना चाहता है वो, खाना मतलब समथिंग वांट्स टू ईट। यहाँ पर जो टू ईट है इसका मतलब खाना है, जो ये नाउन के रूप में यूज हुआ है यहाँ पर। नेक्स्ट बच्चों, आई सा अ बर्निंग ट्रेन, मैंने देखा एक बर्निंग ट्रेन को। अभी मैंने ऊपर आपको बताया था बर्न मीन क्या होता है, जलना। जलना होता है जो क्रिया है एक प्रकार से बर्न। तो अगर इसके फॉर्म को आईएनजी लगा देंगे तो ये एडजेक्टिव के रूप में यूज हो रहा है, जिसको I saw a burning train noun से पहले यूज किया गया है, तो ये एज एन एडजेक्टिव वर्क कर रहा है यहाँ। लेकिन ये जो वर्ड है बर्न से बना है ये बर्निंग। तो बच्चों जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आप इन सभी सेंटेंसेस को, सभी जो हिंदी ग्रामर और इंग्लिश ग्रामर के टॉपिक हैं एक दूसरे से कनेक्ट करके अगर आप रीड करेंगे तो एक परमानेंट मेमोरी जो होती है वो आपके माइंड में रहेंगी और ये जो रट्टे वाली चीज़ें हैं वो आपसे दूर हो जाएंगी, समझ के करेंगे हर एक चीज़ को। तो verb क्रिया होती है, क्रिया होती है जो कि हिंदी में भी आपने पढ़ा है। क्रिया, क्रिया क्या होती है, किसी वस्तु काम के करने या होने का पाया जाना वो क्या होता है? काम का करना या होना पाया जाना, वो क्रिया होती है। इसी तरीके से इंग्लिश में मैंने बताया है कि जो क्रिया क्या होती है, यानी कि verb क्या होती है, it denotes action, possession, state of being और also act as a noun और एन एडजेक्टिव। ये इन नाउन और एडजेक्टिव का भी वर्क कर सकती है। जैसे कि मैंने यहाँ पे verb के थ्री फॉर्म, फोर फॉर्म आपको बताए, walk, walked, walked and walking. जो लास्ट वॉकिंग वाला फॉर्म है ये एज अ नाउन यूज हो सकता है, और इसी तरीके से इसको एज एन एडजेक्टिव भी यूज कर सकते हो फोर्थ वाले को, जैसे कि बर्निंग ट्रेन में यूज हुआ है ये। तो ये उनका सेंटेंस में यूज किस वे में हो रहा है ये सेंटेंस में जाके पता चलता है। verb क्या होता है बच्चों, जो सेंटेंस होता है हमारा उसका इंटीग्रल पार्ट होता है। इंटीग्रल मीन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अब आप ये देख लीजिए, मैंने ये रीड्स यहाँ से हाइड कर दिया है, आप देख सकते हैं ही न्यूज़पेपर। क्या यहाँ पर कोई सेंस निकली है? नहीं। अगर मैं verb लगा देती हूँ ही रीड्स न्यूज़पेपर, तब सेंस निकलती है कि वह न्यूज़पेपर पढ़ता है। अगर मैं आगे वाले सेंटेंस में थे हैव में से हैव को हाइड कर देती हूँ तो आई your book, तो ये भी कोई सेंटेंस नहीं निकला। तो इंटीग्रल पार्ट मीन्स इसके बिना कोई भी सेंस नहीं निकलती, ये सेंटेंस का एक इंटीग्रल पार्ट होता है verb. There may be sentences without a subject or an object but without a but not without a verb. मैंने आपको बताया कि बिना सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के तो क्या हो सकता है, सेंटेंस हो सकता है, बट बिना verb के, without any verb there is no sentence. Sentence नहीं, जैसे ओपन द डोर, इसमें सब्जेक्ट नहीं है तो लेकिन सेंटेंस तो है ही। Open the door imperative sentence हमारा बन चुका है, सब्जेक्ट नहीं है। जैसे सी स्लिप्स, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है लेकिन सेंटेंस हमारा ये है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन द डोर, मैंने ये सेंटेंस राइट डाउन किया, यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट नहीं है तो भी लेकिन ये इंपेरेटिव सेंटेंस है हमारा कंप्लीट है। अब मैं कहती हूँ कि सी स्लीप्स, स्लीप्स मीन वह सोती है, तो यहाँ पर भी क्या नहीं है, ऑब्जेक्ट नहीं है, तो भी ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट है। तो इस तरीके से इसने ये कहा है कि verb के बिना पॉसिबिलिटी सेंटेंस की नहीं है, लेकिन सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बिन, विदाउट सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के पॉसिबल हो सकता है। आगे बच्चों, जैसे कि आपने हिंदी में पढ़ा है, हिंदी में आपने पढ़ा है कि टाइप्स ऑफ verb, फर्स्ट आपका था on the basis of object, object के बेस पर verb के कितने टाइप्स होते हैं। मतलब आपने पढ़ा है सकर्मक और अकर्मक क्रिया। सकर्मक में क्या होता है, जिसमें क्रम होता है, क्रम कौन होता है, ऑब्जेक्ट। अकर्मक में क्या होता है, जिसमें क्रम नहीं होता। उसी तरीके से इंट्रांजिटिव अकर्मक क्रिया है और ट्रांजिटिव सकर्मक क्रिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर डेफिनेशन में भी क्लियर यही लिखा हुआ है, इंट्रांजिटिव अकर्मक होती है जिसमें ट्रांज ट्रांजिटिव मतलब इन जुड़ गया, इन इसके अंदर जोड़ दिया है तो अ बन गया ये अकर्मक। ट्रांजिटिव है तो सकर्मक है ये। इंट्रांजिटिव क्या होता है? टाइप ऑफ verb होती है which doesn't require any object, जिसको किसी भी ऑब्जेक्ट की रिक्वायर नहीं होती, जिसको ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती, बट क्या करने के लिए नहीं होती? कंप्लीट सेंस के लिए। जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती कंप्लीट सेंस के लिए। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं राम is sleeping, Ram सो रहा है, they are swimming, वो तैर रहे हैं, birds are flying, birds are flying. तो यहाँ पर क्या है, there is no object, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, but it makes complete sense, ये कंप्लीट सेंस मेक कर रहा है। नेक्स्ट बच्चों हमारा on the basis of object आ जाता है ट्रांजिटिव verb. ट्रांजिटिव verb क्या कौन सी होती है? जिसको आप सकर्मक क्रिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सकर्मक। This is a type of verb which requires object. ये एक टाइप ऑफ verb है जिसको ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट होती है और टू मेक्स क्लियर सेंस, क्या करने के लिए? क्लियर सेंस करने के लिए। बट इसमें ऑब्जेक्ट कंपलसरी होता है। जो ट्रांजिटिव verb होती है it needs object, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। इंट्रांजिटिव में डज not need object. जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ही टुक लंच, उसने यहाँ पर सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट, उसने लंच लिया। He made subject verb object a chair, उसने एक चेयर मेड की। बच्चों यहाँ पर एक और आपकी चीज बनती है, if you have answer of what, अगर आपको व्हाट का आंसर मिल जाता है तो वो ट्रांजिटिव verb है। अगर व्हाट का आंसर आपको नहीं मिलता, सपोज करो मैं यहाँ पर क्वेश्चन बनाती हूँ, what did he take, उसने क्या लिया, what did he take, what का आंसर यहाँ पर मेरे पास है ही टुक लंच, उसने लंच लिया। तो यहाँ पर अगर व्हाट का आंसर आपको मिल जाता है क्वेश्चन करने के बाद तो ट्रांजिटिव verb है ये। तो आप देख सकते हैं इनके अंदर टुक है, मेड है और लव्स है, ये सभी क्या है, अनक्लियर रहती हैं अगर इनमें ऑब्जेक्ट हम यूज नहीं करते हैं, ऑब्जेक्ट से क्लियर होती हैं ये, ठीक है। कई बार क्या होता है जो ऑब्जेक्ट के बाद कॉम्प्लीमेंट भी आ जाता है, कॉम्प्लीमेंट सी होता है। कॉम्प्लीमेंट मीन्स क्या होता है, जो हमारा वाक्य को पूरा करने वाली चीजें होती हैं वो चीज यूज हो जाती है। कई बार इसमें कॉम्प्लीमेंट हम यूज कर लेते हैं, वो चीज आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट बच्चों हमारा ये एग्जाम्पल दिया हुआ है कि sometime transitive verb takes complement to make complete sense. Transitive verb भी कॉम्प्लीमेंट लेती है अपनी कंप्लीट सेंस को करने के लिए। Ashoka was a great king. अब यहाँ पर दिख, लिखा हुआ है कि अशोका वाज क्या था वो? अ ग्रेट किंग, एक ग्रेट किंग था। ही मेड मी, अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्लियर समझ आ रहा है। ही मेड मी, उसने मुझे बनाया, लेकिन क्या बनाया? The president of the club. Club का प्रेसिडेंट बना दिया उसको, प्रेसिडेंट होता है ये, अगर सही प्रोनाउंसिएशन आप करें तो प्रेसिडेंट होता है ये। प्रेसिडेंट बनाया ऑफ द क्लब का, तो यहाँ पर सी, ये पूरा का पूरा कॉम्प्लीमेंट है। आप यू यहाँ पर इसको डिवाइड कर सकते हैं subject, verb and object, and this is complement the whole. तो इन these sentences आप क्या देख सकते हैं कि कॉम्प्लीमेंट भी यूज कर सकते हैं to complete the sentences. Next बच्चों ये आप देख सकते हैं he give me a pen. यहाँ पर आपको डबल ऑब्जेक्ट भी मिल सकता है, डबल ऑब्जेक्ट भी मिल सकता है। ट्रांजिटिव यहाँ पर आप देखेंगे टू ऑब्जेक्ट्स मिल सकते हैं। Indirect object in the form of a person, जो इनडायरेक्ट होता है ऑब्जेक्ट वो फॉर्म ऑफ पर्सन के रूप में होता है, और वन डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है जो थिंग के रूप में होता है, जो कि in the form of thing के रूप में होता है। ये आप देख सकते हैं, जैसे कि he give me a pen. अगर यहाँ भी आप चेक करें तो व्हाट लगाना, व्हाट करके क्वेश्चन करेंगे कि what did he give me. What का जो आंसर होता है वो होता है, क्या होता है बच्चों? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। क्या होता है वो? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। और जो हुम का answer, whom did, whom did he give pen, किसको उसने पेन दिया, वो होता है आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ये चीज़ ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो होता है जहाँ पर हुम का आंसर मिलता है हमें, और जहाँ पर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो होता है जहाँ पर व्हाट का आंसर हमें मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं he gave me a pen, what did he give a pen, यानी कि यहाँ पर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अ पेन है। उसके बाद whom did he give pen, me, या यहाँ पर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या है, मी है। आगे आप देख सकते हैं one verb may act as both transitive और इंट्रांजिटिव। एक verb क्या हो सकती है, ट्रांजिटिव भी हो सकती है और इंट्रांजिटिव भी हो सकती है। आप इन दोनों सेंटेंसेस में चेक कर सकते हैं। द स्पैरोज आर फ्लाइंग, यहाँ पर स्पैरोज फ्लाइंग कर रही है, ये इंट्रांजिटिव है। इंट्रांजिटिव मीन अकर्मक, जिसमें कि ऑब्जेक्ट नहीं है। नीचे आप देख सकते हैं he is flying an aeroplane, वो क्या फ्लाई कर रहा है, यहाँ पर व्हाट का आंसर मिल रहा है हमें, what did he fly, क्या उसने फ्लाई किया, what is he flying भी लिख सकते हैं आप। तो he is flying an aeroplane. यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है तो ये क्या है, ट्रांजिटिव है। ऑब्जेक्ट नहीं है तो ये इंट्रांजिटिव है। तो इसी तरीके से ऊपर जो बोला है इसने कि जो वन verb होती है, फ्लाइंग है यहाँ पे, verb वन ही यूज हुई है फ्लाइंग, बट दोनों फॉर्म में आ सकती है वो, ट्रांजि-, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों फॉर्म में यूज हो सकती है। ये था आपका जो फर्स्ट पार्ट था on the basis of object, जो भी हमारी नेसेसरी डिटेल्स थी वो मैंने आपको दी हैं। नेक्स्ट बच्चों हमारा आ जाता है on the basis of structural role. जो स्ट्रक्चर होता है सेंटेंसेस का उसके बेस पे हम कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं वर्ब्स को। सबसे पहले बच्चों आ जाती है मेन verb. मेन क्या होता है? मेन मीन्स जो ऐसी चीज़ जिसके बिना हमारा जो कोई भी एक्टिविटी है वो पॉसिबल नहीं है, मेन verb वो होती है। जैसे मैंने आपको यहाँ बोला he knows मी, वह जानता है मुझे। जो मेन verb है यहाँ पर ये नोज है। राम किल्ड रावण, राम ने रावण को मारा, किल्ड भी क्या है, मेन verb है यहाँ पर। मतलब जो मेन काम करने वाली, जो which is doing work is called main. जो सेंटेंस के अंदर जो डूइंग वर्क कर रही होती है वो क्या होती है, मेन verb होती है। ऑक्सिलियरी verb क्या होती है बच्चों? ऑक्सिलियरी होता है जो कि हेल्पिंग verb होती है, जिनको आप क्या कर सकते हैं, मेन verb के साथ यूज करेंगे, वो कभी भी अकेले यूज नहीं होंगी। ऑक्सिलियरी verb को टू टाइप्स में डिवाइड किया है आगे। ये वैसे टोटल अगर देखें तो 24 होती हैं ऑक्सिलियरी। प्राइमरी ऑक्सिलियरी कौन सी होती है, is M R, ये बी के प्रेजेंट फॉर्म है, वाज वर बी का पास्ट फॉर्म है, और उसके बाद ये हैज have आ जाता है, हैज have और हैड और do does did और do does did, ये आ जाते हैं सभी। ये जो प्राइमरी ऑक्सिलियरी है और जो प्राइमरी ऑक्सिलियरी होती हैं इनके साथ मेन verb लगाया जाता है। ठीक है बच्चों, ये विदाउट मेन, जैसे I have a pen, without main verb के लिए भी हो सकती है, ये विदाउट मेन verb भी यूज हो सकती है और मेन verb के साथ भी यूज होती है। जैसे he was a king मैं हमने पढ़ा था तो वहां पर मेन verb नहीं थी, ये दोनों फॉर्म में यूज हो सकती है। उसके बाद मॉडल ऑक्सिलियरी आ जाता है, can, could, may, might, shall, should, ought to, will, shall, would, dare, need, use to, ये सभी क्या होती है, मॉडल ऑक्सिलियरी। इनके लिए एक विशेष चीज़ जो होती है वो होती है पर्टिकुलर थिंग जो याद करनी है आपको, these are used with main verb, इनको हमेशा मेन verb के साथ यूज करेंगे, ये कभी भी अकेली यूज नहीं होंगी। ठीक है बच्चों, आगे हमारा आ जाता है कोजेटिव verb. कोजेटिव verb कौन सी होती है, it includes get, make, इसमें शामिल होता है गेट और make, that causes the action to take place, जो ये कारण बताती है कि जो एक्शन है वो क्यों हुई है, जो कारण को बता रही है। जैसे कि he made me laugh, मतलब the action to take place, जो एक्शन होती है वो क्या करती है, कोज बताती है एक्शन का। बनाना, उसको क्या बनाया, लाफ, हँसी करवाई उसे, मतलब उसको हंसाया। He got his house to be built by Ram, उसने प्राप्त किया उसके हाउस को, जो किसके द्वारा बिल्ड किया गया था, राम के द्वारा। तो ये सब चीज़ें क्या होती है, कॉजेटिव verb के रूप में यूज कर सकते हैं आप। मेन तो ये दोनों ही होती हैं, on the basis of structural and on the basis of object, ये आप दोनों की दोनों चीज़ें लर्न करेंगे। बच्चों यहाँ तक जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी हमने सभी कंप्लीट कर ली है। अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप इस चैप्टर को अगेन एंड अगेन रीड करने की कोशिश कीजिए, ये अपने आप आपको समझ में आ जाएगा। जो transitive, intransitive, main verb, auxiliary का हमारा चैप्टर था ये कंप्लीट हो चुका है। बट यहाँ पर जो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको याद रखनी वाली है, याद रखनी है। जैसे यहाँ पर मैंने बताया है कि मॉडल ऑक्सिलियरी के साथ हमेशा मेन verb यूज़ होती है, ये अकेली यूज़ नहीं होती ये। लेकिन जो ऑक्सिलियरी होती है, प्राइमरी ऑक्सिलियरी होती है, जैसे he is a king, तो वह एक किंग है या कुछ भी आप बोल सकते हैं। यहाँ पर इज जो है ये लिंकिंग verb का काम कर रही है, लिंक कर रही है ही को किंग से, तो यहाँ पर ये अकेले भी यूज हो सकती हैं और मेन verb के साथ भी। मेन verb के साथ जैसे he is writing, यहाँ पर मेन verb के साथ ये आ गई, ये दोनों फॉर्म में यूज हो सकती है। ये सब चीज़ें आपने, अ, मतलब अपने माइंड में रख लेनी है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, ट्रांजिटिव क्या होती है, इंट्रांजिटिव क्या होती है, verb क्या होती है, verb के सभी डेफिनेशन में verb की सारी चीज़ें करोगे आप। जैसे, अ, denotes action, possession, state of being, works as a noun and an adjective, ये सभी फॉर्म्स आपको अच्छे से रीड कर लेने हैं। Thanks बच्चों।